हलो एव्रीबडी दिस दिग्रास सिंह राजपूत वेलकम चू मैगनेट प्रेंज इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे इस वीडियो में पूरा समझने वाले हैं क्या होता है सबसे पहला सवाल आपके मन में आया होगा और मैं आपसे पूछता हूं सेलेनीटी मतलब यह होता है जिसे मुलते हैं कि पानी सलाइन होता है ओशन वाटर इस सलाइन वाटर ऐसा कहते हैं सलाइन का मतलब क्या होता है सलेनीटी का मतलब यह होता है कि amount of salt dissolved in the water ठीक है अभी जो हम पानी पी रहे हैं वह सलाइन नहीं है क्योंकि उसके अंदर salt नहीं ह अब जब आप नीबो पानी पीते हो नमक मिलाते हो तब आप उसे saline मना देते हो तो amount of salt dissolved in ocean water ठीक है इट explains the salinity of that ocean water fine तो all water in nature whether rain water or ocean water content dissolves mineral salts अब आप लोगों के मन में एक सेगंड के रहां पर बहुत ती जाया होगा क्या कि rain water में कहां salt होता है rain water तो हमें से पानी करता जब आ करके पीवी लेते हैं ठीक है लेकिन वह नमकी नहीं लगता है हमें तो यहां पर समझना चीजों को क्या होता है हर जगा जगा जो पानी है rain water हो गया rain water में भी salt आता है कैसर कैसे आता है मैं आप से कहूंगा नदियों के पानी में भी salt रहता है आप गोलो हमें तो फीली नहीं हुआ चलो सारी चीज़े समझते हैं यह हैं यह है रहता है तो लोग में क्या होता है कि water vapor जो होते हैं तो उन्हें एक हाइड्रोस्कोपिक न्यूक्लेट रहता है वह कौन रहता है तो जो भी salt atmosphere में प्रेजेंट रहते हैं एकदम बारिक पार्टिकल चो रहते हैं एक तो वह क्या हो जाएंगे उन्हें मॉस्यर क्या बनाता अ है उसका आद में जैसे रिवर्स है तो जो रिवर्स भाह रही है यही तो में कंट्रिम्यूटर होती है ओशन में salt की कैसे जो रिवर्स भैते हुए जाएगी तो यह मांटें से रिवर निकल दिये अब यह जो रिवर निकल के जाएगी न तो वह क्या करती सर्फिस के उपर और मिनिरल सौर्ट होता हैं बोलो हां अब मिनिरल्स ऑडाया उसने रिवर्स में पाणी ला दिया और यह रिवर्स में भैतते भsmirkी तो अपने सांथ मिनिरल्स प्र होता है वह समुद्र में डिपॉजिट हो जाता है पानी डिपॉजिट हुआ तो पानी के साथ में मिनिरल सॉल्ट भी हो गया आया समझ में पानी के साथ में मिनिरल सॉल्ट वगरा भी जो है सब डिपॉजिट हो गए समुद्र में तो समुद्र में इस तरह से क्या आ जाते हैं फिर क्या मचली निनहें का जाएंगा तो यहां पर बता है कि किस तरह से सॉल्ट जो है एटमॉस fear के अंदर जो रहता है वह कैसे hydra sfed के साथ interact करता है और सबसे मतलब कहेंगे की जो केरेक्टरिस्टिक एका पर समझना है तिस हो जाता है तिस पानी का अपना एक नेचर है लेकिन पानी में एपनी को क्या करता है सुधिक दिछ आ रहेगा तो उसी को क्या कहते है तो यहां भी बताया है तो यहां यहां पर भी बता है कै 흥 of dissolved salt in sea water ठीक है और नॉर्मली हम क्या देखते हैं कि नमक हर जगह है नमक मतलब समुद्र के पानी में भी नमक जो पानी उपर से आ रहा उसमें भी जो नदी का पानी उसमें भी आपकी बॉटल में जो पानी उसमें भी है ठीक है लेकिन अब क्या होता है कि समुद्र का पानी ज सी वाटर तो सी वाटर में जितना डिजॉल्ट सॉल्ट है उस कंटेंट को हम सलेटी से दर साते हैं जैसे आप क्या बोलोगे कि 3% सलेटी है 3.5 परसेंट जो होता है तो 3.5 परसेंट एवरेज है मतलब अभी आ उसको पार्ट्स पर थाउजन में कैसे लिखते है वह भी समझ चलो ठीक है लेटीट भी एक्स लेते थे ना में उसी तरह से हम क्या लेकर चल रहें कि यह जो वन केजी ओफ सी वाटरे थाउजन ग्राम ऑफ सी वाटरे इस डिवाइड ऑफ एनी सॉल्ट इसमें कोई सॉल्ट नहीं है अब अगर इसमें क्या करते हैं अगर इसमें हम मान ल मतलब क्या है पर थाउजन पार्ट ऑफ वाटर फ्रेश वाटर जिसमें सलीनिटी बिल्कुल नहीं थी उसमें आपने 35 पार्ट क्या कर दिये सॉल्ट के मिला दिये तो इस तरह से आप कहेंगे कि सैलेटी क्या है 35 पार्ट पर थाउजन अब अगर मैं कहूंगा कि इस सब्सक्राइब मतलब अमाउंट असौर्ट डिसालड इन इस सी वाटर हो इस कैलकुलेटेड तो इस इस कैलकुलेटेड इस अस्वाइब अस विश्जाण ग्राम और पीपीट यह पीपीट जो है तो पीपीट किट भी नहीं पी पार्पॉर्पॉइंट प्रेशन में यह य लिखा कैसे जाता वो भी समझ लो ठीके जिव फिके स्टुडेंट सो क्लियर होना चाहिए क्या होता है जिसे हम मान लिजे वर्ड का जो आवरेज है तो वर्ड का जो आवरेज एवर्ड वाइड एवरेज जो ओशियंस की सलेनिटी है एवरेज सलेनिटी है थर्टी फाइफ पार्ट्स पर थाउजन तो इसको हम क्या क्या सकते है थ्री पॉइंट फाइफ परसेंट भी क्या सकते है उसको लिखा ऐसे जाता है तो आप थर्टी फाइफ लिखिये थर्टी फाइफ ग्राम मतलब थाउजन ग्राम में मिला हुआ है तो उसको परसेंट का स लगाने के बाद में एक और यह पे 0 बढ़ा दो ठीक तो इसको ऐसे लिखा जादा 35 पार्ट्स 35 पार्ट्स पर थाउजन 35 पार्ट्स पर थाउजन आपको यह चीजे बेशिक्स पता होना चाहिए पार्ट्स पर थाउजन होगा अपर लिमिट टो डि मार्केट ब्रैकिश वार्टर अप ब्रैकिश वार्टर कі अं goto अब इचेज़ भी समाझेख वार्ट कम दापता है जो सुल However special नहीं है तो ब्रेकिश बीच का यूनिट हो जाता है मैंने आपको करता है कि जैसे यह जो आपने क्या रखी है बेंचमार्क रखी है तिया अपर लिमिट टू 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 पॉइंट सेवन पार्ट्स पर थाउजन जो है अगर मानलों की थाउजन ग्राम में क्या आपने बनाया है तो वह मैक्सिम लिमिकश सकते है उसके उपर जाएगा तो वह रहेगा नहीं है तो पानी पी लिए उसमें लिए उसमें ःसे बरावर तो वाली कहानी है यहाँ कि ज़ाधा पानी जब और सॉल्ट का कंटेंट पानी के प्रपॉर्शन बढ़ता है ना तब वह सलाइन लगता है निदो सॉल्ट तो रहता हिए तो ब्रैकिष वाटर हो गया ऐसे समझे लो फ्रेश वाटर रहता है कि एक एकदम कह सकते जिसे क्या है फिर उसके बार बीच में ब्रैकिश वाटर हा ज थाउजन है सर्य एवरेज है मैक्सिमम कितना हो सकता है अभी आपको मैं कुछ फेक्ट्स बताऊंगा तो मैक्सिमम इतना हो सकता है कि वह पानी इतना है कि उसमें डूपते ही नहीं है और सॉल्टने सलाइने से क्या साथ पर है सारी चीज़ने समझ में आ जाए कि भी रिलेट क लोग क्या है वह factors तो दी Salinity of Water in the surface layer of ocean depending mainly on evaporation and precipitation evaporation or precipitation जो ही न यह दो ऐसे भाई है जो ocean की salinity को बहुत ज्यादा हलता ही इंफ्लेंस करते हैं और भी factors है factors तो इतने सारे है multiple की बताते जाओंगा तो आपके पास में लिस्ट को बनते जले आएगी लेकिन हम बेसिक्स को लेके चलें अगर तो जैसे एवापरेशन और प्रेसिपिटेशन जो होता है ना बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो क्या करते हैं सेलनीटी को इंफ्लेंस करते हैं कैसे य एक वाटर बाड़े यह आब उस वाटर बाड़े में हम ओशेन ही अब शे नहीं क्या होता है पानी है पानी के अंदर दिजॉल्ट सौल्ट भी है 1967 लेके चल रहा है तो उसके अंदर इंफ्परीरिशन और प्रक्रेशन बनेरफ इंफ्लैस करता है तो पहला कंडिशन हम झा ह पहला सब्सक्राइब तो आप क्या होता है पानी पानी तो दो जाएगा इवाप रेत हो जाएगा गैशन में लेकिन सॉल्ट तो सॉल्ट बिचारा मायूस तो अब क्या हो रहा है यहाँ पर बढ़ता जारा है अब आप सोच रहे होंगे है कि सर ओशन में चलो किया है कि सॉल्ट पाया जाता है लेकिन ऊशन में इतना सॉल्ट इपानि क्यों हो जाता है तो लाखों साल से वापिस आप परेट हो जाता है तो पानी साल पानी आ रहा है वो क्या करता है सॉल्ट और एड करते चल जा रहा है तो इस कारण से जिसे आप देखोगे तो उसमें सॉल्ट कंटेंट बढ़ता चले जाते इसी कारण से ओशन वाटर जो सलाइन होते हो ठीक है तो आप क्या सीखें कि इवापरेशन से सलेनीटी बढ़ती गढ़ती है इवापरेशन से सलीनीटी बढ़ती है तो इवापरेशन से अगर आप सलीनिटी को समझोंगे तो स्लीनिटी कैнゃ वो हो यह बढ़ रही है ठीक हमने किया फिसमा निछय जाए कि तो और शाट निची रहे जाएगा ठीक है फिर प्रेसिप्टिटिशन के गरम बात करें तो प्रेसिप्टिशन में क्या होता है कि यह जो वाटर ने पर इवापरेट होके जए थे यह क्या हो जाएंगे अब करेंगे अब उपर से जो पानी आता है तो वह रिलिटिवली क्या तो फ्रेश वाटर जब समुदर में आके मिलेगा ना तो उससे अभी तक क्या है पानी जो नमकीन था उसके अंदर फ्रेश वाटर मिला दिये तो क्या होगा सलेनीटी कम होगी बढ़ेगी कम होगी एक्जामपल जैसे ग्लास में आप क्या करो एक ग्लास में आप पानी नमक मिला लो तो अभी पानी प्योगी नमकीन ज्यादा लगेगा अब उसमें उतना ही पानी आप क्या करतो फ्रेश वाटर मिला दो बिना नमक के फिर पानी प्योगे तो आपको कम लगेगा ना सलाइन त का पाजा ओजरा मैप पर तो आप जिसे देखो गय कि ट्रापिकल रीजन जो है ए मैक्सिमाम इव अपरेशन ट्रापिकल रिजिन में मैं हो रहा है तो यहाँ पर सेलिएट क्या होना चाहिए बहुत ज़्यादा होना चाहिए लेकिलोगे और आप से कैसे तो यहाँ पर प्रेसिपिटिशन भी तो हो जाता है और प्रफिकल लेजन में आपको पता है जितना इवापरेशन औरा एवन इवापरेशन exceeds precipitation ठीके तो वहीआ यहाँ परूमिट रहेगा ज्यादा बारिश हो रही यह बहुत ज्यादा इवापरेशन से ज्यादा प्रेसिपिटेशन हो रहा है तो उसकारण से हमें क्या देखने को मिल रहा है यहां पर कि यहां पर इवापरेशन तो हो रहा है लेकिन प्रेसिपिटेशन भी हो रहा है तो सेलेनीटी को क्या कर दिया जाता है कम कर दिया जाता क्यों कि चीज इंपोर्टेंट है ध्यान रखना अच्छे से कि किस तरह से इवाउपरेशन प्रेसिपिटेशन जो इंफिलेंस करते हैं सलीटी को और वर्डवाइट क्या केस रहता है तो वर्डवाइट केस को अभी और अच्छे से समझेंगे हम अभी आगे बढ़ते हैं यहां पर त सासरा अब यहाँ पर असको किया कैस होता है तो जिस से आग्र आप समझेंगे गता तो कि क्या होता है कि Euh सेलीनेटी जोएं उसको फ्रेश वाटर भी फ्रेशन इंफ्लेंस करता है अब मात करें तो फ्रेश वाटर फ्लोऊंग Ib кан pergi तरहां उसके अंदर सॉल रहेगा जमीन से तकृट वह मिनेरल सॉल लेका आएगी लेकिन जो समुतर का पानी उससे तो रिलेटीव ली क्या रहेगी वह लेस सलाइं रहेगी ना ब्रैकिश रहेगी मानलो ब्रैकिश से भी कम तो अब यह जो पानी लेकर आ रही है यह कम हो जाएगी ना तो वैसे ही क्या होता है कि ओशन सर्फेस के उपर जो कोस्टल रिजेंस में सेलिनीटी रहती है इस बिंग इंफ्लेंच बाइदी फ्रेश वाटर ड्रेंड बाइदी रिवर्स ठीके एंड अदर मीडियम ठीके तो रिवर्स वगरा रीन वाटर जो है वो तो उपर बताओ कि बिंगॉल में ज्यादा सेलिनी रिवर्स का रहा है यहाँ कि यहाँ परता है शुट फ्रेश वाटर ड्रेंड को इंफ्लेंस कर रहा है नहीं कर रहा है वह कम फ्रेश वाटर आरा मतलब इसकी का रहेगी जादा रहेगी क्यों कि फ्रेश वाटर एड़न नी ओर इयुक्ष जाधा रहा है ठीक है तो यहां पर इवन सी की सालीटी जाधा है वे बंगॉल से अगर कंपेर करोगे तो क्यों कि बेव बंगॉल में गंगा अब रमपुत्रा यह जो रिवर्स अपना पानी ड्रीन कर रही है तो यह क्या है फ्रेश वाटर ड्रीन कर रही है से बेओ बेंगॉल की सेलिनटी क्या है कम है संच में पॉइंट ठीक है अब आगे आते हो और तो विंड ऑप सो इंफिनसे सेलिन एरिया बाइट ट्रांस्फरींग वाटर टू अ प्लənेटर से यह बोलें दर एक शला रही होती है तो तो प्लेटियोंग प्लेनेटर इंडिया हो गया गया इसटर लिए तो दालेज्प से फिर वाहा करे जाएगी आपको यहां पानी जो आ गया तो उपर का पानी जो था जो सलाइन था ठीक है उपर का पानी जो लेस सलाइन था क्यों लेस सलाइन था बता हूं एक कारण क्योंकि उपर का पानी क्या इवापरेट हो रहा है ना तो इवापरेट होने के कारण वहां पे पानी जो मॉलिकूल सो वुपर पाण चले चले नीचे का पानी अपवेल होक आएगा अब जो नीचे का पानी था ना नीचे का का पानी में डिजॉल्ट particle ज्यादा थे इस कारण सिका हुआ मज़न से वह पानी डेंस था और अस थिख chem आया तो यहाँ पे कैसे वो समझाता हूं जैसे थंडा पानी है थंडा पानी है तो गरम पानी है थंडा पानी गरम पानी में क्या होते है मॉलीकूल्स क्या होते दूर दूर होते है ठीक है उसके अंदर सॉल्ट कम रहता है ठीक है और देंस वाटर जो रहता है ठीक है यह पॉइंट ध्यान रखन जो और एक और पॉइंट हो जाता है कि वाम वाटर में आपको क्या देखने को मिल रहा है वाम वाटर में आपको यह देखने को मिल रहा है कि जब सॉल्ट का कंटेंट कम है तो इसका मुवमेंट तेज होता है अच्छा एक्जांपल देता हूं में डेंसिटी समझाने का देंस जिसने मैं यह नमक नहीं मिला है उससे उतनी ज्वर से नहीं लंगे मैं पॉइंब मिला है इस पानी चीज्ब पांटर ना। तो इस तरह से पानी की डेंसिटी जो वह व्लाइब टेंपरेचर पर इंफूरेंस होती है यह सारे फैक्ट आपस में पर पाइट रहते हैं तो था तरह रहे थे हम आपको को यह बता रहे थे पॉइंट पॉइंट यह था हमारा की विंड़ ऊथे salinity of an area by transferring water to other areas तो विंड जो है वो प्लैनेटरी विंड को क्या करती धगा प्लैनेटरी विंड जो होती है वो वाटर के मुवमेंट को इंफुएंस करती है और वाटर के मुवमेंट से क्या होता है अप विलिंग होती है और जो रहता है वह देंस वाटर रहता है उसके अंदर देंसीटी क्यों बलती क्योंकि सॉल्ट एक्सेक टेंटर Дляध तो ऐसे करेंट को मिलते तो ँट करती ओशिन करेंट को अक्रॉंस करती और ऐसे आग से यह लुकुनρώण ओटिके चल रहे हैं तो पानी जिस तरफ से जाएगा डिन्स वाटर अगर जीदर जाएगा उधर क्या हो जाएगीज वह जाएगी to तो ओशन करेंट विंड जो है वो सलिंटी को inflinence करती है तो ओशन करेंट भी शेलिनीटी को influence करते है ठीक है अब यहां पे क्या बताया है कि सेलिनिटी टैंपरेचर तेंपरेचर और डंसीटी ओफ वॉटर रिंटर रिलेटेड यह एतेमप्रेचर ह्थेठेब टेंप्रेचर का रहता है यह था घ्युक siamo फिरचर है थ्येखेबज घ्यूकि जाधा रहता है तो यहांपर क्या होगा एवांप विराऊयो है तो जब जब जादा रहेगा घ्यूं क्योंकि वह पप्रेटर भी चीन भी रहता है तो इक्वेटर पानी का जो टेंपरेचर रहता है ठीक है वाम रहता है और वहां पर नमक जो है सेलिनीटी जो है कम है क्योंकि वहां पर प्रसिपिडिशन हो जा रही है यही चीज आगर आप चले जाएंगे कहां पे अगर देखा जाए पोलर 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 रेजयन से तो सब्रोपिकल我 में आपको टेमप्रेचर ज्यादा अब उसी के साहत में क्या होता है और यहां पर स्य जादा रहेगी क्यों कि यहाँ पर precipitation एकसीड नहीं करता है जितना प्रेशिटिटि tratar अगीquito बेंशन हो लाएँ तो को लगता टेंपर हो जो भा आएए आप टेंपरीट रिजन में टेंप रिजन में क्या होता और भीमकोंटे नहीं होतब नहीं होता है अब देन्सीटि एक रहता है हम रहता है कि यहां पे यहां पे लिए अगया नहीं कहले है तो यहां पर श्रीप परेस्टटि का मैं तो सेलिनिटी जो है वह कम रहना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं होता है एक यहां पर उसके बावजूद लेकिन प्रसीपटीशन भी अभी हम बापिक साते हैं बेसिक्स पे तो हमने यह देख लिए कि हाँ एवापरिशन प्रेसिपिटिशन टेंपरेचर सेलनीटी को इंफ्लेंस करते हैं फिर उसे के साथ साथ जैसे कर आप देखोगे तो जो अमांट ऑफ वाटर डिस्चार्ज किया जा रहा है फ्रेश वाटर वो भी क्या करता है costal region में जो sea water है उसकी salinity को इंफ्लेंस करता है टीके wind जो है wind ocean एवरेज कितना है 35 parts per thousand अब इसी को अगर हम highest lowest के context में देखें तो मैं आपको बता तो highest salinity in water bodies अगर देखो कि तो सबसे ज़्यादा कहां पे which is the most saline water body in the world तो lake van in Turkey Turkey है यहां पे ठीक है तरकी में आपको lake van देखने को मिलेगा इसकी पता है कितनी salinity है 330 part per thousand मतलब thousand gram of water अगर निकाल होगे तो thousand gram of water में कितना नमक मिला हुआ रहेगा 330 gram नमक मिला हुआ रहेगा highest salinity in the world इतना dense water होता देखो salinity से density जो रहती directly proportional रहती जितनी ज्यादा saline होगा उतना ज्यादा dense water हो जाएगा क्योंकि नमक के particle उसमें मिले हुए ना तो अगर आप dense water किसी को मारोगे मतलब saline water किसी को मारोगे जितना ज्यादा water saline होगा उतनी जोर से लगेगी उसे नमक का पानी जो है और एक और अच्छा example मैं आपको देता हूं बहुत बढ़िया ठीक कर पाओगे कभी आपने मटके वाली कुल्फी खाई है वह तो वह जिस मटके वाली कुल्फी जो रखते ना तो वह क्या करते हैं थंडा आप हम उसके 310 नहीan पानी में इसका ring इन्सान ढून दूब में रहा है अब इसलhini नहीं रहा है कि हमएप इंसले इतना जादा नमक इसले निरा は पानी मिलाए पानी के इन देंशी इतनी जादा है उस पानी कि उसका पार और थाल unintended nett. से लिए तनी जयादा है की कि इन सक्मातलब पाने इतना हो गया क्या आदमें दूबता नहीं है सॉलीड जो सॉलीड कि डेंसिटी ज्यादा है ना उस करanu सापके वह के से यहां पर फिर क्रेट सॉल्ट लेक जो यह तो डेट si कहां पर यह तो इसरैल के पास में जा यह तो इसर पर थाौजन से इस डारेक्टी रिरिटेद टू डंसिटी ठीक अब लको लेकवें देखने को मिल जाएगा ठीक है नौर्थ अमेरिका में गांप घर आप जायोगे यहां पे तो नौर्थ अमेरिका में आपको क्या लेक वैन और यह आपका होगा देट सी क्लियर तो दिस वाल आप दिस वीडियो आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई है मैंगे बीन्स पर इसी तरह से अब नेक्ट वीडियो में क्या करने या लाँ है हम यह भी सुन लो हम होरीजोंटल और वर्टिकल सेलनीटी को भी देख लेंगे जिस तरह से हमने क्या देखा था टेंप्रेचर के होरीजोंटल और वर्टिकल दिस्ट्रिबूशन को देखा था मैंगे बीन्स पर इसी तरह से किंडर गार्डन से क्लास 12 तर सभी सब्जेक्स चैप्टर्स टॉपिक सब्टॉपिक सब कुछ सिस्टेमाटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फार्माट में अविलेबल हैं जिने आप बहुत आसानी से दे लर्निंग थैंक यू थैंक यू वेरी मुच